Hello everyone, welcome back to our channel. आज मैं आपके लिए लाई हूँ ट्वेल्थ क्लास हिस्ट्री का चैप्टर नंबर 4 के इंपॉर्टेंट Textual Questions। 7 question मैं ऑलरेडी करवा चुकी हूँ, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। आज मैं करवाने जा रहा हूँ क्वेश्चन नंबर एट्थ। तो क्वेश्चन नंबर एट्थ है हमारा कि discuss how and why stupas were built. अब जो स्तूपा थे वो क्यों और कैसे बनाए गए थे, उनका स्ट्रक्चर जो है वो डिस्क्राइब करें अपनी example के साथ, ठीक है। अब क्या था, 200 साल के बाद, ठीक है, जब बुद्धा के 200 साल के बाद किंग जो अशोका थे, ठीक है, जो राजा अशोक था, उन्होंने लुम्बिनी नेपाल में क्या किया था, एक पिलर को बनाया था, ठीक है, एक स्तंभ बनवाया था, ठीक है। अब क्या था, ये स्तंभ क्यों बनाया गया, ताकि ये अनाउंस किया जा सके कि जो लॉर्ड बुद्धा थे उन्होंने नेपाल की लुम्बिनी में विजिट किया था। मतलब जो लॉर्ड बुद्धा थे वो नेपाल की लुम्बिनी में आए थे, उनके आने को शो करने के लिए जो किंग अशोक थे उन्होंने लुम्बिनी में एक पिलर को बनवाया, ठीक है। अब स्तूपास क्या होते हैं, स्तूपास जो टीले होते हैं जो बनाए गए थे, जो लॉर्ड बुद्धा जो थे उनकी डेथ के बाद उनके जो बॉडी के रिमेन्स थे, ठीक है, बॉडी के जो रिमेन्स थे उनके ऊपर क्या बनाया गया था, जा उनके ऊपर क्या बनाया गया था, टीलों को बनाया गया था, स्तूपास को बनाया गया था, ठीक है। जहाँ उनसे जुड़ी कोई चीज़ होती थी उसके ऊपर क्या बनाया, स्तूपास को बनाया गया, ठीक है। अब जहाँ जहाँ भी स्तूपास बनाए गए वहाँ वहाँ पे ये चीज़ें दबी होती थी। मान लो अगर यहाँ पे लॉर्ड बुद्धा से जुड़ी हुई कोई चीज़ दबी हुई है तो इसके ऊपर क्या बना दिया जाएगा, स्तूपास को बना दिया जाएगा, ठीक है। और इन स्तूपास के लिए काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट होती थी बुद्ध लोगों के दिल में, ठीक है। जो बौद्ध धर्म से जुड़े हुए जो लोग होते थे वो इन स्तूपास को काफ़ी ज़्यादा मानते थे, क्योंकि उनके नीचे जो होते थे उनके जो लॉर्ड बुद्धा हैं उनसे जुड़ी हुई चीज़ें या उनके बॉडी के रिमेन्स दबे होते थे इसका, ठीक है। As per the description of Ashok Vardhana, Ashok Vardhan के डिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंगली, ठीक है, जो उनकी बुक फेमस बुक में दिया गया है, ठीक है, अशोक बुद्ध जो थे उन्होंने अपनी बुक में बताया था कि <clears throat> अशोक जो बुद्धा थे उनके जो बॉडी के रिमेन्स थे वो हर सिटी को, जो मेजर सिटीज़ थी वहाँ पे दे दिए गए थे और बाद में उन रिमेन्स के ऊपर क्या बनाया गया? स्तूपास को बनाया गया था, ठीक है। अब जो इम्पोर्टेंट स्तूपास है वो कहाँ कहाँ है? सांची, बारहुत और सारनाथ। यहाँ यहाँ पे इम्पोर्टेंट स्तूपास को बनाया गया था। इनका स्ट्रक्चर या तो डोम होता था या हेमिस्फेयर, ठीक है। ये जो स्ट्रक्चर होता है स्तूपास का वो या तो डोम होता है या हेमिस्फेयर होता है, ठीक है। इनके टॉप पर एक बालकनी बनाई जाती है, ठीक है। जैसे मान लो ये स्ट्रक्चर आ गया, इसके ऊपर में एक बालकनी बनाई जाएगी, ठीक है। और इस बालकनी में को क्या कहा जाता था? हार्मिक, हार्मिक महा कहा जाता था। और इसी बालकनी में अवार्ड ऑफ गॉड, मतलब भगवान माना जाता था कि इसी बालकनी में प्रेजेंट है, ठीक है। और इस बालकनी को अम्ब्रेला से ढका जाता था और इसके चारों तरफ क्या कर दी जाती थी? अराउंड में इसकी रेलिंग कर दी जाती थी। इस बालकनी के अराउंड में रेलिंग कर दी जाती थी, ठीक है। अगर आप स्तूपास को देखना चाहते हैं तो आप नेट पर सर्च करिए स्तूपास के पिक्चर को, तो आप आराम से देख सकते हैं कि कैसे डोम लाइक स्ट्रक्चर बनाया हुआ है। उसके ऊपर छोटी सी एक बालकनी है और बालकनी के इर्द गिर्द रेलिंग की गई है। ये आप गूगल से सर्च मारकर पिक्चर को देख सकते हैं, ठीक है। अब जो कंस्ट्रक्शंस थी इनको बनाने में काफ़ी लोगों ने कंट्रीब्यूट किया था, मतलब stupas की कंस्ट्रक्शन को काम stupas बनाने के लिए काफ़ी लोगों ने कंट्रीब्यूट किया था और स्पेशली जो राजा थे उन्होंने काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया था। अब जो सातवाहन किंग थे उन्होंने काफ़ी ह्यूज अमाउंट में कंट्रीब्यूट किया था stupas की कंस्ट्रक्शन में। stupas को बनाने में जो सातवाहन किंग थे उन्होंने काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया था। इसके साथ साथ जो मर्चेंट थे, मोनार्क्स थे, जो कलाकार थे, व्यापारी थे और जो कॉमन मैन और वुमेन्स होती थी उन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया था इसकी कंस्ट्रक्शन में। किसको? स्तूपास को। अब स्तूपास क्या चीज़ें थी? स्तूपास जहाँ पर भी लॉर्ड बुद्धा के बॉडी के रिमेन्स या उनसे जुड़ी हुई कोई चीज़ें होती थी नीचे दबाई जाती थी, बरीड होती थी, दबी होती थी, उसके ऊपर में डोम लाइक स्ट्रक्चर को बनाया जाता था और ऊपर एक बालकनी बनाई जाती थी जिसको हार्मिक कहा जाता था और उसको अवार्ड ऑफ गॉड माना जाता था। उसके ऊपर एक अम्ब्रेला लगी होती थी, साइड पे रेलिंग होती थी, ठीक है। तो ये सब बनाया जाता था ताकि उनके रिमेन्स के ऊपर जैसे दरगाह बनाई जाती है माउंटेन्स में, ठीक है, हमारे हिंदुओं में टेम्पल्स बनाए जाते हैं, तो ऐसे ही बुद्ध धर्म में स्तूपास को मनाया जाता था। और जो बुद्ध लोग होते थे उनकी काफ़ी ज़्यादा धार्मिक जो फीलिंग्स होती थी इन स्तूपास के साथ जुड़ी होती थी, ठीक है। तो काफ़ी लोगों ने कंट्रीब्यूट किया था इसको बनाने में।